तो हम लोग Ziauddin Barni के बारे में पढ़ेंगे। इनका टाइम पीरियड 1236 से तेरह सौ उनसठ के बीच में रहा और ये सल्तनत कालीन एक विचारक थे, इतिहासकार थे, कुछ भी कह सकते हैं आप। Ziauddin Barni स्वयं को अपनी पुस्तक तारीख फिरोज शाही या फतवाए जहांदारी में जिया बरनी कहता है, जिया बरनी खुद को कहता है फतवाए जहांदारी में तथा तारीख फिरोज शाही। Ziauddin Barni का जन्म दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत गुलाम वंश के अंतिम शक्तिशाली शासक गियासुद्दीन बलबन के शासनकाल में बारह सौ छियासी में हुआ था। यह सैयदों के शासनकाल में था, जो अपने समय में विद्वता व कुलीनता के लिए प्रसिद्ध था। बरनी के पिता मुद्दीन उल मुल्क खिलजी शासन के उच्च प्रशासनिक अधिकारी थे। इनके साथ इनके दादा, नाना आदि भी सल्तनत, दिल्ली सल्तनत के दौरान विभिन्न पदों पर आसीन रहे। उन्होंने बालक Ziauddin Barni के लिए अच्छी शिक्षा का प्रबंधन किया। शिक्षा पूर्ण होने के पश्चात बरनी की नियुक्ति मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में हुई। इस प्रकार बरनी उच्च मुस्लिम कुलीन परिवार से संबंधित था तथा उन पर कुरान शरीफ की हिदायतें एवं इस्लाम धर्म का महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा। इस माहौल में यह पैदा हुआ, पले बढ़ा एवं उसके दिल में एक बात कोट कोट कर भर दी गई कि सामाजिक तथा राजनीतिक जीवन में मुस्लिम कुलीनता का योगदान महत्वपूर्ण है। बरनी यूनानी मान्यता को बड़ी आसानी से स्वीकार करता कि कुछ लोग श्रेष्ठ हैं और शासन के लिए पैदा हुए हैं और कुछ निम्न हैं जो शासित होने के लिए पैदा हुए। बरनी ने एक स्थान पर लिखा है कि जिन्हें अल्लाह ताला ने तुच्छ तथा काफिर बनाया है, यदि शासन उन्हें सम्मान प्रदान करता है तो यह खलीफा या अल्लाह ताला का उत्तराधिकारी बनने के योग्य नहीं होता। बरनी को अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में शाही दरबार में सेवा का अवसर मिला। बरनी सूफी निजामुद्दीन औलिया का मुरीद था, वह अमीर खुसरो का घनिष्ठ मित्र था। फिर शासन कला यानी राजनीति और प्रशासन पर बरनी की जो प्रमुख पुस्तक है फतवाए जहांदारी है। बरनी की पुस्तकों में फारसी विद्वानों के साथ साथ यूनानी विचारकों फॉर एग्जाम्पल प्लेटो व अरस्तु का भी उल्लेख मिलता है। बरनी सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक का बड़ा विश्वास पात्र था तथा सत्रह वर्षों तक वह दरबार में रहा था। इस दौरान बरनी को चौदह सम्मान प्राप्त हुआ, वह न तो इससे पहले और न ही इसके बाद उसको कभी फिर मिल पाया। सुल्तान उस पर हमेशा कृपा दृष्टि बनाए रखता था। इस संबंध में स्वयं बरनी ने लिखा है कि मोहम्मद बिन ने मुझे आश्रय प्रदान किया, वह मेरा पोषक है, उसके द्वारा जो इनाम इकराम मुझे प्राप्त हो चुका है, इतना ना इससे पूर्व मैंने देखा है और ना इसके उपरांत स्वप्न में भी देखूंगा। ऐसा माना जाता है कि बड़े बड़े अमीर उसके माध्यम से अपने प्रार्थना पर सुल्तान तक पहुंचवाया करते थे। यही नहीं, जब सुल्तान किसी मुसीबत या षड्यंत्र में घिर जाता था तब वह बरनी से ही परामर्श लिया करता था। यही नहीं, तुगलक के अन्य पदाधिकारी व सलाहकार भी प्रमुख राजनीतिक एवं संबंधित एवं संवेदनशील मामलों में सुल्तान की सलाह देने से पहले बरनी से परामर्श लेते थे।
मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु के पश्चात फिरोज शाह तुगलक गद्दी पर बैठा, जिसने बरनी से उसकी शाही पदवी छीन ली तथा उसे कोई महत्व न देते हुए कारावास में डाल दिया। हालाँकि उसे बाद में रिहा कर दिया गया, लेकिन उसकी संपत्ति जब्त कर ली गई। अब न तो वह सुल्तान का विश्वास पात्र रहा और न ही राज्यसभा में उसे मान सम्मान प्राप्त था। बरनी एक जगह अपने पिता के दिनों को याद करते हुए लिखता है कि मांगने वाले मेरे द्वार से निराश होकर लौट जाते हैं, यद्यपि मैं एक दानी पुत्र हूँ। मांगने वाले मेरे द्वार से निराश लौट जाते हैं, लेकिन यह ध्यान देने की बात है कि मैं एक दानी पुत्र हूँ। मृत्यु को इस दिन से हजार गुना अच्छा समझता हूँ, न मेरे पास कुछ रह गया और न मुझे कोई ऋण ही देता है। इस प्रकार बरनी का शेष समय इटली के विचारक मैकियावेली की तरह कष्टों और गरीबी में बीता। मध्ययुग का यह महान इतिहासकार एवं राजनीतिक चिंतक जब मरा तो उसके पास कफन तक के पैसे नहीं थे। अरबी बरनी अरबी साहित्य के बहुत बड़े विद्वान थे। अति दरिद्र स्थिति में बरनी ने अपने अंतिम दिनों में फतवाए जहांदारी व तारीख फिरोज शाही जैसे ग्रंथों की रचना संवाद शैली में की, जो केवल उनकी देखी सुनी स्मृति पर आधारित थी। इस संबंध में टिप्पणी करते हुए प्रोफेसर मोहम्मद हबीब ने लिखा है कि जिन हालातों में बरनी ने अपने ग्रंथों की रचना की वह इस कार्य के अनुकूल नहीं थे। उनके पास न तो किसी पुस्तकालय की सुविधा थी और न ही समुचित संसाधन थे। किसी भी प्रकार के तथ्यों की जांच पड़ताल करना अथवा कोई शोध कार्य कर पाना उनके सामर्थ्य से बाहर था। इसलिए उन्हें अपने शासन कार्य में अपनी देखी सुनी विलुप्त होती स्मृति पर ही निर्भर रहना पड़ा, जिससे अनजाने में कहीं कहीं तो तथ्यों व कल्पनाओं का सम्मिश्रण भी हो गया। विपरीतों के जोड़ों का सिद्धांत। तो बर्नी के अनुसार इस विश्व में प्रत्येक वस्तु विपरीत के जोड़े के रूप में खुदा ने पैदा की है। फॉर एग्जाम्पल, सत्य है तो असत्य है, शांति है तो अशांति है, अच्छा है तो बुरा है, दिन है तो रात है, प्रकाश है तो अंधकार। बर्नी ने इनमें मध्यम मार्ग को श्रेष्ठ माना है। वह यह अरस्तु के मार्ग पर चलता है। विपरीतों के इस विश्व में पैगंबर ने राजा को यह कर्तव्य सौंपा है कि वह सत्य की स्थापना करे। बर्नी के अनुसार विपरीतों के विश्व में राजा द्वारा सत्य को केंद्र में स्थापित किया जाना चाहिए। सत्य को केंद्र में स्थापित करने का वास्तविक अर्थ सत्य की असत्य पर विजय होगी। बर्नी की कृतियां। तो Ziauddin Barni की दो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। पहली फतवाए जहांदारी, दूसरी तारीख फिरोज शाही। ये दोनों पुस्तकें संवाद शैली यानी डायलॉगिक डायलॉग फॉर्म में लिखी गई हैं। प्लेटो की पुस्तक भी डायलॉग फॉर्म में लिखी गई। तारीख फिरोज शाही तो ये तेरह सौ छप्पन से तेरह सौ अंठावन के बीच में लिखी गई। यह मुख्यतः इतिहास एवं ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित कृति है। इसमें गयासुद्दीन बिलवा इसमें गयासुद्दीन बलबन से लेकर फिरोज शाह तुगलक तक के आठ सुल्तानों से संबंधित ऐतिहासिक लेखन मौजूद। फिर फतवाए जहांदारी दूसरी पुस्तक है। इस कृति में बर्नी का राजनीतिक चिंतन मिलता है। इसमें आदर्श शासक यानी आइडल किंगशिप से संबंधित विचार हैं। इस कृति के माध्यम से बर्नी अपने समकालीन शासक फिरोज शाह के समकक्ष एक आदर्श रखना चाहता था। फतवाए जहांदारी में बर्नी का आदर्श शासक महमूद गजनवी है। बर्नी गजनवी को ही सच्चा बादशाह मानता था। यह पुस्तक फिरोज शाह तुगलक को समर्पित है।
फतवा जहांदारी में धार्मिक पुण्य व प्रजा की कृतज्ञता अर्जित करने हेतु केवल मुस्लिम शासकों के लिए परामर्श दी गई। अन्य पुस्तकें सनाए मुहम्मदी, सलात अकबर, सलात कबीर सलात कबीर, इनायत नाम इलाही, इनायत नाम इलाही, मासिर सदात, हसरत नामा और तारीख बरमकियान। हम लोग बर्नी के आदर्श शासक व आदर्श राज्य को देखते हैं तो बर्नी ने कहीं भी राज्य की उत्पत्ति का सिद्धांत स्पष्ट रूप से मेंशन नहीं किया है। मध्य युग में प्रचलित इस्लामिक प्रभु एवं प्रभुता की दैवीता की बात करने के बजाय बर्नी सुल्तान की सर्वोच्चता व प्रभुसत्ता का समर्थन करता है और सुल्तान को एक साधारण मानव मानता है जो ना अल्लाह का देवदूत है और न ही प्रतिनिधि। यानी प्राचीन भारतीय चिंतन के विपरीत बर्नी शासन में दैवी सत्ता का रूप आरोपित नहीं करता है। वह इस्लाम के प्रति अनन्य निष्ठा रखने के बावजूद राजसत्ता को धर्म सत्ता के अधीन नहीं रखता, अपितु राजसत्ता को अपने आप में साध्य मानता है। बर्नी शरीयत को काफी महत्व देता है तथा खुदा को सभी विचारों और विश्वासों का स्रोत मानता है। बर्नी के अनुसार खुदा ने ही विश्व का निर्माण किया है, वही इसका आधार बिंदु है। जहां अरस्तु राज को प्राकृतिक व आत्म कल्याण की इकाई मानता है, वहीं बर्नी ने उसके राज को इस्लामिक बाना पहना दिया है। वास्तव में बर्नी ने अरस्तु के विचारों का इस्लामीकरण कर दिया है, जैसे मध्यकालीन यूरोपीय शासक ईसाई विचारकों ने किया था। बर्नी के विचार भी स्कॉलिस्टिक अर्थात विश्वविद्यालयवाद से समानता रखते हैं। इस बात के तहत जहां थॉमस एक्विसा थॉमस एक्विनास जैसे मध्ययुगीन विचारकों ने अरस्तु को ईसाई चोला पहना दिया था, बर्नी ने भी अरस्तुवादी तर्कों को मुस्लिम रंग में रंग दिया। बर्नी के विचारों में राजनीतिक उदारवाद व मुस्लिम कट्टरता का संगत समावेश मिलता है। फिर बर्नी ने फतवा जहांदारी में वर्णन किया है कि एक अच्छी राज व्यवस्था में शरीयत व जवाबित दोनों प्रकार के कानून होने चाहिए। बर्नी सल्तनत की सुदृढ़ता व सफलता के लिए शरीयत व जवाबित दोनों को साधनों के रूप में स्वीकार करता है। बर्नी ने सुल्तान के लिए तीन कार्य आवश्यक बताए हैं: शरीयत को लागू करना, अनैतिक व पापपूर्ण कार्यों पर नियंत्रण करना यानी लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना, न्याय उपलब्ध करवाना। बर्नी के राजनीतिक सिद्धांत के तीन मुख्य लक्ष्य थे। पहला, भारतीय मुस्लिम साम्राज्य को सुदृढ़ करना, फिर राजशक्ति का स्वरूप जन जन कल्याणकारी करना और मुस्लिम सल्तनत की वैधता यानी लेजिटिमेसी और लोकप्रियता को बढ़ाना। इन लक्ष्यों की पूर्ति का विस्तृत विवेचन फतवा जहांदारी में किया गया है। तो कुरान शरीफ इस पवित्र पुस्तक में खुदा के सच्चे वचन हैं जो अल्लाह ने अपने पैगंबर या संदेश वाहक हजरत मोहम्मद के माध्यम से मानवता तक पहुंचाए हैं। कुरान में किसी विशेष राजनीतिक सिद्धांत का निरूपण नहीं किया गया। हदीस तो हजरत मोहम्मद के उपदेशों का इसमें संकलन है। सुन्नत तो हजरत मोहम्मद के जीवन में घटी विशेष घटनाओं से मिलने वाली शिक्षा का इसमें वर्णन किया गया है। शरीयत तो इसका तात्पर्य है इस्लामी कानून। इस्लामी कानून शरीयत के विषय वस्तु को तीन भागों में बांटा जा सकता है। पहला है इबादत, यह ईश्वर की भक्ति या प्रार्थना है। मुआमलत ये दीवानी कानून है और उकूबत, उकूबात या उकूबात ये क्या है? फौजदारी कानून है, क्रिमिनल लॉ। तो मामलात ये दीवानी कानून है और उकूबात ये फौजदारी कानून है। शरीयत में बताए गए कानून ही इस्लामी राजनीति का आधार है। राज्य का उद्देश्य शरीयत की सेवा है। जवाबित ये राज्य निर्मित कानून है। जवाबित क्या है? ये राज्य निर्मित कानून है। शरीयत व जवाबित में अंतर क्या है? तो शरीयत उन शिक्षाओं, प्रथाओं, कानूनों का समुच्चय है जो शरीयत उन शिक्षाओं, प्रथाओं, कानूनों का समुच्चय है जो पैगंबर हजरत व परम पावन खलीफाओं की देन है। इन कानूनों के द्वारा इस्लामी सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक व आर्थिक जीवन का संचालन होता है। बदलती परिस्थितियों व समय व जरूरतों के अनुसार जब सुल्तान या शासक अपने यहाँ कुलीन वर्ग के परामर्श से जो कानून बनाता है वो जवाबित कहलाते हैं। तो शरीयत क्या है? जहाँ पर पैगंबर मोहम्मद व उनके जो पावन खलीफा थे उन्होंने जो इस्लामी सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक, आर्थिक जीवन के संचालन के लिए जो कानून बताए हैं वो उसमें शरीयत में वो दिए गए हैं। लेकिन जवाबित में क्या है कि अगर कोई से मतलब चेंज आ गया, जैसे भारत का कॉन्स्टिट्यूशन है जो उन्नीस सौ सैंतालीस में बना, आज उसकी जो परिस्थितियाँ अलग हो गई हैं, तो उसके हिसाब से जो अमेंडमेंट होते हैं वो बेसिकली जब जवा जवाबित कानून कहलाते हैं। ये शरीयत को दैविक कानून का दर्जा प्राप्त है, जबकि जब जवाबित है ये लौकिक कानून है। तो यही बात है। तो जवाबित को मतलब शरीयत को आप भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन मान सकते हैं और जवाबित को क्या मान सकते हैं आप, जो उसमें अमेंडमेंट होते हैं उसको मान सकते हैं रफ फॉर्म में। बादशाही, तो बादशाही का अर्थ है प्रभुत्व। प्रभुत्व के कारण ही वह बादशाह कहलाता है। बरनी की बादशाही आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत यानी संप्रभुता का प्रतीक है। बरनी के अनुसार बादशाही खुदा की नियामत उपहार है। बादशाही उसी समय तक स्थापित रह सकती है जब तक बादशाह पर लोगों का भरोसा है। इस प्रकार बरनी राजसत्ता के लिए वैधता लेजिटिमेसी को आवश्यक मानता है। बरनी के अनुसार जनता का विश्वास खो देने वाले शासक को पद छोड़ देना चाहिए। जब तक राजा इस्लाम के निर्देशों का पालन करता है एवं प्रजा को शरीयत के मार्ग पर रखता है, तब तक बरनी उसके व्यक्तिगत पापों को क्षमा कर देता है। बरनी प्रभुत्व के सिद्धांतों को आवश्यक मानता है। उसकी नज़र में आतंक व राजत्व की गरिमा तथा शक्ति शासन के लिए आवश्यक है। बादशाह में विरोधी गुणों की प्रधानता होनी चाहिए। उसमें क्रोध व कृपा, ऐश्वर्य व दया, कठोरता व नम्रता, विनम्रता व अभिमान एक साथ होने चाहिए। यहाँ बरनी के विचार मैकियावेली के तुल्य हैं। बादशाह को आतंक, ऐश्वर्य, वैभव का प्रदर्शन करते हुए सहृदयता, दया व कृपा का व्यवहार करना चाहिए। बादशाह को धर्म का पालन, उसकी रक्षा करनी चाहिए। इस्लाम का सम्मान स्थापित करना चाहिए। बादशाही का अनिवार्य गुण है न्याय, यही प्लेटो व अरस्तु मानते हैं। फिर बरनी अपने अनुभव के आधार पर शासन को, शासक को चौदह हिदायतें, सॉरी चौबीस हिदायतें देता है, चौबीस हिदायतें देता है। बरनी के अनुसार बादशाह को यथासंभव युद्ध से बचना चाहिए। बरनी की प्रशासनिक व्यवस्था में वजीर प्रमुख नौकरशाह है। इसे हम वर्तमान राजनीति में प्रधानमंत्री के नाम से भी जान सकते हैं।
फिर बर्नी संभ्रांत वर्गीय श्रेष्ठता व सामाजिक असमानता का समर्थन करता है। बर्नी अरस्तु की तरह सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन में समानता की बजाय श्रेणीबद्धता व कुलीनता का समर्थन करता है। बर्नी की मान्यता थी कि कुछ लोग श्रेष्ठ हैं और शासन करने के लिए पैदा हुए हैं और कुछ निम्न हैं जो शासित होने के योग्य। Ziauddin Barni धर्म व राजनीति की व्याख्या संभ्रांत वर्गीय विशेषाधिकारों के आधार पर करता है। उसकी धारणा थी कि स्वतंत्र एवं कुलीन मुसलमानों को श्रेणियों व उपश्रेणियों में बांटा होना चाहिए और उन्हीं को समस्त पदों व वृत्तियों का एकाधिकार प्राप्त होना चाहिए, क्योंकि शिक्षा निम्न कुल में पैदा होने वाले मुसलमानों को भी दक्ष एवं योग्य बना देती है, जिसके कारण वे अपने से श्रेष्ठ लोगों को भी चुनौती देने में हिचकिचाते नहीं हैं तथा उनमें आगे बढ़ने की योग्यता आ जाती है। इसी कारण बर्नी इस बात पर अधिक बल देता है कि राज्य द्वारा निम्न वर्गों के मुस्लिम बालकों को शिक्षा प्राप्ति से रोका जाना चाहिए और कोई भी उन्हें शिक्षित करने का दुस्साहस करे उसे दंडित किया जाना चाहिए और साथ ही साथ शहर से उसे निष्कासित कर दिया जाना चाहिए। बर्नी की नज़र में दुकानदार और उसके नीचे के सभी वर्ण निम्न कुल में पैदा होने वाले होते हैं। जिस प्रकार हिंदू वर्ण व्यवस्था में वैश्य से नीचे के सभी वर्ग, सभी वर्ण निम्न कुल में पैदा होने माने जाते हैं। इस प्रकार बर्नी को चौदहवीं शताब्दी में जाति व्यवस्था का संस्थापक माना जाता है। उसने अजलाफ मुसलमानों को तुच्छ समझा और उनके लिए शिक्षा की मनाही की बात की और कहा कि वे अशराफ यानी उच्च जाति के मुसलमानों के अधिकार क्षेत्र को ना हड़प लें। इसी कारण बर्नी ने उनके लिए दंड विधान की खोज निकाला, जो कि धार्मिक दंड विधान थे। यही नहीं, उसने जाति पर आधारित साम्राज्यवादी अफसरों, विशेषतः वजीरों की पदोन्नति एवं अधोगति की व्याख्या, अधोगति की व्यवस्था की व्याख्या अपनी पुस्तक फतवाए जहांदारी में की है। क्योंकि बर्नी अशराफ मुसलमानों को अजलाफ मुसलमानों से नस्ली और जाति तौर पर श्रेष्ठ मानता था, इसी कारण उसने उच्च जाति मुसलमानों को उच्च पदों पर रखने की बात कही। उसका मानना था कि अशराफ मुसलमान मोहम्मद के पुत्र हैं, जबकि निम्न जाति के मुसलमान हिंदू के, हिंदुस्तान के मुस्लिम हैं। निष्कर्ष के रूप में क्या हम कह सकते हैं कि बर्नी की रुचि राजनीतिक सिद्धांत निर्माण में नहीं थी, बल्कि वह तो कौटिल्य व मैकियावेली की तरह सल्तनत को मजबूत एवं वैध बनाना चाहता था। अतः बर्नी के विचार मुख्यतः राज्य शिल्प, स्टेट क्राफ्ट और शासन कला, आर्ट ऑफ गवर्नमेंट से संबंधित है। इस प्रकार फतवा जहांगीरी की तुलना राज्य शिल्प यानी स्टेट क्राफ्ट के संदर्भ में कौटिल्य के अर्थशास्त्र से की जा सकती है। तो बेसिकली इसका कोई Political theory देने का कोई <coughs> मन नहीं था। फिर बर्नी पूर्णतः धर्म निरपेक्ष राज का समर्थन नहीं करता है, पर वह धर्म व शरीयत को परम साध्य न मानकर राजनीतिक उद्देश्यों की सिद्धि को साधन मानता है। बर्नी के राजनीतिक चिंतन में पूर्ण सत्तावाद यानी एब्सोल्यूटिज्म व राजतंत्र का समर्थन करते हुए राज्य की सुरक्षा, स्थिरता व सुदृढ़ता को सर्वोच्च साध्य माना गया है। वह प्लेटो की इस बात से सहमत है कि राजा को अपनी शक्तियों का प्रयोग स्वयं की इच्छाओं की पूर्ति के लिए नहीं करना चाहिए, बल्कि जन कल्याण के लिए करना चाहिए।
बर्नी ने अरस्तु की तरह राज्य को स्वाभाविक एवं प्राकृतिक माना है। न्याय, संयम, मध्यम मार्ग को उचित माना पर अरस्तु के राजनीतिक दर्शन का इस्लामीकरण कर दिया है। ऐसा ही थॉमस एक्विनास ने किया था, उसने अरस्तु के विचारों का ईसाईकरण कर दिया था। बर्नी अरस्तु की तरह प्राकृतिक असमानता में दृढ़ विश्वास रखता है। बर्नी ने न्याय व संयम के सिद्धांत अरस्तु के लिए हैं और अरस्तु की तरह ही तानाशाही व अत्याचार को नकारा है। बर्नी के अनुसार न्याय धर्म की एक आवश्यक शर्त है और धर्म न्याय की एक आवश्यक शर्त है। न्याय धर्म की एक आवश्यक शर्त है और धर्म न्याय की एक आवश्यक शर्त है, यानी दोनों एक दूसरे के पूरक हैं या इक्वल टू हैं। यदि पृथ्वी पर न्याय व समानता नहीं होगी तो अराजकता फैल जाएगी, एक व्यक्ति की संपत्ति व दूसरे व्यक्ति का परिवार समाप्त हो जाएगा। एक आश्चर्यजनक लेखांश ने बर्नी पत्नियों व संपत्ति की समा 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 सामुदायिकता यानी साम्यवाद के प्लेटो के सिद्धांत को स्वीकार कर मज्जा धर्म की बुद्धिमानी को मज्जा धर्म की बुद्धिमानी की पोल खोलता है। तो ये बर्नी पत्नियों व संपत्ति की समा सामुदायिकता यानी साम्यवाद के प्लेटो के सिद्धांत को स्वीकार कर मज्जा धर्म की बुद्धिमानी की पोल खोलता है। मज्जा व अहुस मज्जा का संबंध पारसी धर्म से है। बर्नी व प्लेटो अरस्तु के राजनीति दर्शन की जानकारी थी, पर उसमें कुरान के प्रति आस्था थी तथा विवेकवाद के प्रति घृणा थी। इसलिए वह मानता था कि शिक्षा का आधार विज्ञान, विवेक व तर्क नहीं बल्कि कुरान की व्याख्याएं और पैगंबर और पैगंबर की परंपराएं होनी चाहिए। बर्नी ब्राह्मणों का घोर विरोधी था, वह उन्हें काफिर कहता था, पर आश्चर्य आश्चर्यजनक बात यह है कि वह ब्राह्मणवाद व ग्रीक विज्ञान यूनानी दर्शन को समान मानता है, क्योंकि दोनों तार्किक एवं विवेकवादी ज्ञान पर आधारित हैं, जो कि इस्लाम के पारस्परिक ज्ञान के विपरीत है। बर्नी ने लिखा है कि यदि विवेकवादियों को परंपरावादियों यानी इस्लाम से श्रेष्ठ बताने की अनुमति दे दी जाए तो असत्य मतों में उचित आस्था का प्रसार कैसे किया जा सकेगा। लगता है जब बर्नी ब्राह्मणवाद को विवेकवादी या तर्क तार्किक बता रहा था, तब उसकी नज़र में शंकरा शंकर का अद्वैतवाद होगा, ना कि भोगापंथी ब्राह्मणवाद होगा। तो ये है।